हलो दोस्तो आज मैं आपको दुनिया का पांच सबसे अजीव और खतरनाक स्विमिंग पूल के बारे में बताने जा रहा हूँ जो देखने में बेहत खुब सुरुत है लेकिन यहां जाना हर किसी के बस की बात नहीं यहां जाने की तो बात छोड़िये इसे देखकर ही आपका दिल दहल जाएगा कहते हैं डर का एक अलग ही मजा होता है और लोग इसी डर को experience करने इन स्विमिंग पूल्स में जाते हैं यह जग हैं कमजोर दिल वालों के लिए बिलकुल भी नहीं है जी हां क्योंकि इन जगों पर कई कमजोर दिल वालों की डेथ हो चुकी है ओ लेडी तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस मज़ेदार वीडियो को गैज इस वीडियो के आखडी तक बने रहिएगा क्योंकि इस वीडियो में आपको बहुत मज़ा आने वाला है कौन डॉन के पाचमें नमर पर है टाइगर आइसलाइन पूल जो की आस्ट्रेलिया में है दोस्तों क्या आपने कभी टाइगर को इनसानों के साथ सुमिंग करते हुए देखा है अफकोर्स नहीं देखा होगा लेकिन आस्ट्रेलिया के इस टाइगर आइसलाइन पूल में ऐसा होता है जहां टैगर इंसानों के साथ सुमिंग करते हैं अगर आप इस ट्रेंड टैगर के साथ सुमिंग करना चाहते हैं तो आपको आस्ट्रेलिया की स्पार्क में जरूर जाना चाहिए वैसे इस पार्क के स्टाफ इस खुंखार टैगर के साथ में सुमिंग करता है जि उनके साथ अगर कुछ भी बुरा होता है तो उनके जिम्मेदार वो स्वोइंग होंगे वैसे यहां के ट्रेंड टाइगर्स इंसानों को कुछ भी नहीं करते लेकिन फिर भी जानवर तो जानवर होते हैं इनका मोड कब बदल जाए किसको पता नमबर फोर पे है टाइरोल स्विमिंग पूल जो की इटली में मौझूद है दोस्तो यह स्विमिंग पूल इटली के सौथ टाइरोल में मौझूद एक होटल की छट पे बनाया गया है 40 फीट उची इस स्विमिंग पूल में नहाने के दोरान परकृति का सौंदर देखने को मिलता है इस पूल का बाहरी भाग लगड़ी के दो खंबे पे टिका हुआ है और इस पूल की लंबाई 82 फीट है और चोकाने वाली बात तो ये है कि इस पूल के नीचे और सामने ट्रांस प्लांट कांच को लगाया गया है जो आपको स्विमिंग करने के दोरान एक अदबुत एहसास दिलाएगा आपको ऐसा लगेगा कि आसमान और जमीन के बीच हवा में आप तैर रहे हो दोस्तो इसकी बनावट और लोकेशन दोनों ही बेहद सांदार है नमबर थ्री पे है केज ओब डेथ स्विमिंग पूल जोकी आस्ट्रेलिया में है यहाँ ज़्यादा तर मजबूत जिगर वाले मगरमचों के साथ तैरने के लिए आते हैं जे हाँ इस पूल में कई सारे मगरमच रहते हैं जिन में से एक दुनिया का सबसे बरा खारे पानी का मगरमच भी मौजूद है यहाँ आने वाले लोगों को एक पिंजरे में बंद करके पूल के नीचे पानी में उतार दिया जाता है इस पिंजरे में एक बार में दो लोगों को ही पानी के अंदर निकाला जाता है जिससे लोग मगरमच को बहुत नजदिक से देख पाते हैं कई बार मगरमच इनसान को देख कर उस पिंजरे के बहुत नजदिक आ जाते हैं जो पानी में मौजूद लोगों के लिए सबसे ड्रावना पल होता है वैसे लोग यहां इसी डर का मज़ा लेने के लिए आते हैं दोस्तो नमबर टू पे है एर्सी ग्लास बॉटम स्विमिंग पूल जो की कनाडा में है दोस्तो 200 फीट की उचाई पर बना ये पूल दो बिल्डिंग्स को आपस में जोरने का काम करता है ये स्विमिंग पूल बिल्डिंग के 20 फ्लोर पर बना हुआ है इस पूल का निचला हिस्सा 6 इंच मोटा एक्रालिक ग्लास से बना हुआ है जिसमें स्विमिंग करते हुए आप नीचे के रोड का नजारा भी देख सकते हैं और इसमें स्विमिंग करते हुए आपको लगेगा कि आप हवे में स्विमिंग कर रहे हो वैसे 200 फीट की उचाई से सुमिंग करते हुए नीचे देखना ये सबके बस की बात नहीं दोस्तो उचाई से डरने वालों और कमजोर दिल वालों के लिए तो ये बिल्कुल भी नहीं है क्या आप यहाँ जाना चाहेंगे? कमेंट में जरूर बताएगा दोस्तो और फैनली नमबर वन पे है इंफिनिटी पूल जो की यूके में है दोस्तो ये स्विमिंग पूल बाकी स्विमिंग पूल से काफी अलग है जिसे एक कमपनी यूके में लंदन एसकाई क्रिप के उपर में बनाना चाहती है इस बिल्डिंग के टॉप फ्लोर पर पानी के अलबा किसी और चीज के लिए जगे नहीं होगी ये स्विमिंग पूल 360 डिगरी इंफिनिटी पूल होगा यहां तक कि स्विमिंग पूल में आने जाने के लिए रास्ता साइड से नहीं बलकि स्विमिंग पूल के नीचे से होगा और इस स्विमिंग पूल के चारो तरफ कलर फूल लाइट्स होंगे जिससे ये रात में और भी ज़्यादा सांदार दिखाई दे इसमें नहाते हुए पूरे सहर को देखना किसी जन्नत से कम नहीं होगा तो गैज आप इन सारे स्विमिंग पूल्स में से कौन से स्विमिंग पूल्स में जाना चाहेंगे कॉमेंट में जरूर बताईएगा और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इन्हें लाइक और शेयर जरूर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार